करनाटक चुनाओं के नतीजों में कॉंग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर उबरी है नतीजों से साफ हो गया है कि भाजपा दक्षिन भारत के अपने एक लौता किला करनाटक में सत्ता से बाहर हो गई है भाजपा की हार का जो एक प्रमुक कारण नजर आ रहा है वो है भाजपा की BS यदूरप्पा पर निरभडता ऐसा लग रहा है कि करनाटक में भाजपा को BS यदूरप्पा का मोहल लेडुबा जिस जो शोर से भाजपा ने करनाटक में नित्तु परिवर्तन किया और फिर वापस भाजपा का यदुरप्पा की शरण में गई वहीं कहीं न कहीं मद्दाताओं को पसंद नहीं आया टिकेट बटवारे को लेकर भाजपा में काफी विवाद हुआ इसके चलते पार्टी के कई बड़े नेता पुर्व सेम जगदी शेटार और लक्षमन सावदी जैसे लोग भाजपा छोड़ गए 2023 के चुनाओं प्रचार में भाजपा का फोकस जहां लिंगाय अक्षन और बजरंग दल और बजरंग बली जैसे मुद्दों पर ही रहा तो वहीं कॉंग्रेस ने विकास के मुद्दे भाजपा सरकार के भष्टाचार पर ज़्यादा फोकस किया बरहाल करनाटक की जीस से जहां कॉंग्रेस को संजीवनी मिली है और वह 36 गण मध्यप्रदेश और राजस्थान में 6 माह बाद होने वाले विधान सभा चुनाओं की तैयारी में जुट जाएगी जैसा कॉंग्रेस के पुर्वर राश्टी अद्धक्ष राहूल गांधी ने कहा करनाटक की जन्ता को करनाटक में कॉंग्रेस पार्टी के सब कारे करताओं को सब नेताओं को और जो हमारे सब नेताओं ने करनाटक में काम किया उनको बधाई और धन्यवाद देता हूँ देखिए देखिए करनाटक के चुनाओं में एक तरफ क्रोनी कैपिटलिस की ताकत थी दूसरी तरफ गरीब जन्ता की शक्ति थी और शक्ति ने ताकत को हरा दिया और यही यही हर स्टेट में होगा कॉंग्रेस पार्टी करनाटक में गरीबों के साथ खड़ी हुई हमारा हम गरीबों के मुद्दों पर लड़े और मुझे सबसे अच्छी बात यह लगी कि हमने नफरत से गर्थ शब्दों से यह लड़ाई नहीं लड़ी हमने महबत से प्यार से दिल खोल के यह लड़ाई लड़ी और करनाटक की जन्ता ने हमें दिखाया कि यह देश महबत को महबत यह देश को अच्छी लगती है